सो नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत करता हूँ Agriculture Knowledge School के इस यूटूब चेनल में तीन टेर्मों बहुत महत्पूर्ण है आज की पहला है प्रिडेटर, दुजरा है पेरासिटोइड और तीसरा है पेरासाइट्स इन तीनों में डिफरेंस क्या होना चाहिए क्या प्रिडेटर, पेरासाइट्स और पेरासिटोइड सेम है जी नहीं जब हम बात करते हैं सबसे पहले पेरासाइट्स की पेरासाइट्स का उधारन हम ले लेते हैं लाइस या किलनी जो पसो में आ कही पर इंसेक्ट होती है तो ये पेरासाइट है पैरासाइट का मतलब क्या होता है कि इनको अपने जीवन काल के लिए Living host के आउशता होती है, Living host का मतलब क्या हुआ कि ये जीवित जीओ पर आसरित होंगे, कौन पैरसाइट, लेकिन पैरासाइट हमेसा ही छोटे होते हैं अपने host से, hunt से हमेसा छोटे होंगे और ये उस host को ज ये अपना host भी चेंज कर लें, यह parasite की definition है, परसीट्स आर दोस पैस्ट से बड़े होते हैं, लेकिन अगली जो term है वो है predators के, predators बड़ा ही specific term है predator predator का मतलब यह हुआ कि यह host से बड़े होते हैं और बड़ी active होते हैं, for example, बाथ हम करते हैं कि ladybird beetles की तो ladybird beetle या is को cyclents भी बोलते हैं तो ladybird beetle को आपने देखा हुआ कि affid को affid का predator बेर तो एक से अधिक affids को बी इट करती है और साथ प्रूस्थ को immediately capture करती है और capture करने के पाद उसको नर्स भी करती है और एक से अधिक affids को इट करती है। उसके जो mandibles होती है, maxile होती ये बड़े active होते हैं और अपने host से बड़े होने के कारण host से attached भी नहीं रहते हैं host का मतलब क्या होता है कि जिसको भी ये डेज करते हैं जिसके उपर भी ये रहते हैं वो उसका host क्यलाता है लेकिन अगले हम टम्स में जो बात करते हैं वो है पेरासिटोइट्स भाई पेरासिटोइट्स बड़ा स्पिसिफिक सब्द है और पेरासिटोइट्स सब्द जो इजात किया गया है वो आर्थोपोड इंसेक्ट जो है मारे आर्थोपोड इंसेक्ट के उपर ही अपने पेरास है यह भी आर्थोपोड़ा ओर्डर में आते हैं और सात में हाँ बात करते हैं इसका जो होस्ट है हो है हमारे जितने भी caterpillars है फर उग्जेमपल सुगर केनका caterpillar है या जो हमारे cotton के ball वॉंस है इनके उपर अटेक करते हैं जब अट्यक करते हैं तो यह भी क्या हो गए सेम होस्ट के सेम ग्रूप के पेथोजन पे एक कर रहे हैँ इस लिए हम इसको पेसे इसको लिदे के तैने पेसिटोइड कि स़य डेफिनिशन करते हैंcember कैपशिलेसि कोल्योगटेरा ऊंदर का एक इंसेक्ट के हैं जिसके उपर हम इसको मास रहीरिंग करते हैं इसको एक क्विध को कलेट करते हैं और एक जब हो घाते हैं तो इस कारण बोरिक ओड़ को हमाली जी चैने के खेट में रख देते हैं तो जब वो पैस्ट हमारा आता है बॉलवम उसके उपर यह जाकर अंडे देते हैं कौन ट्राइकोग्रामा और अंडे देते हैं मतलब इम्योचेर स्टेज में पेराइड हो जाते हैं इंसेक्ट के उपर और अपने पूरे जितनी भी इनका डेवलप्मेंट स 끝f, जर्चल में तब तक उस होस्ट पर रहेते हैं और जब और इनक्टस हो जाती है तो यह इंदल्ट सेज में बाहर निकल जाते हैं बनोब प्रीड़लप्मेंट की डेवलप्मेंट परे मजिए परिफिन टेव्र पको बिस ब्रक्स पको इ Also यह प्रेकुंचिंटक हो जात है तो यह तीनों ही टम्स आपको याद होना चाहिए और सबसे ज़्यादा जो पहला बाइलोजी क्लिटरल यूज किया गया था वह कोटोनी कुजन स्केल्स के लिए किया गया था का उप्योग जो वेडेला बीटल हमारा है उसके लिए यूज किया गया था तीन टम्स बरी तो ट्राइकोग्रामा का जिसके लिए यूज करते हैं एक परसे टर्स है तो नॉक्टविडी फेमली के इंसेट के लिए कितनी मात्रा लगती है पचास हजार अंडे प्रती हेक्टेर एक वीक में इसे चार से पांच वीक तक हम देते हैं आगे कि जो एक तर्म है वो बहुत इंपोर्टेंट होए होजाती है कि क्या प्रिडेटर हर जगे उप्योग होता है जैसे प्रेईंग मैंटीड है प्रेइंग मैंटीड का भी उप्योग होता है प्रेईंग मैंटीड है ओडोनेटा ओर्डर की जो ड्रैगन फ्लाई है ये भी हने hunters को माते हैं लेकिन सबसे ज़्यादा जो उप्योग होता है वह हमारा पेरासिटोइट्स का होता है तो आसा करता हूँ यह आपको तीनों ही चीजे समझ में होगे कि क्या है पेरासिट, क्या है प्रिडेटर और क्या है होस्ट तो इसका डीफ में भी हम इस पर वीडियो बनाएंगे अगर वीडियो पस्सें जाता है जोरो लाइक करें, सेयर करें, कमेंट्स करें और हमें सपोर्ट करें जै जै भारत, जै किसान